नवनिर्वाचित लोकसभा सांसदों का शपथ ग्रहण आज संसद सत्र के दूसरे दिन भी लगातार जारी है। असदुद्दीन ओवैसी साहब ने शपथ ग्रहण के बाद जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना और जय फिलिस्तीन का नारा लगा दिया। ये वीडियो जैसे ही सोशल मीडिया के ऊपर आई, अंधभक्त और नफरतबाज सुलग उठे। उनके अंदर जो घृणा और मुसलमानों से एक देशभक्ति का सर्टिफिकेट मांगने की जो उनके अंदर चुल मची होती है, वो सामने निकल कर आ गई। कोई असदुद्दीन ओवैसी साहब को कह रहा है कि ये गद्दार है, इसको फिलिस्तीन ही भेज दो, हमास के टेररिस्ट के साथ मिलकर ये वहाँ पर जंग लड़ेगा। देशभक्ति के सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है और कहा जा रहा है कि अब मुझे बताओ पूरे देश के मुसलमानों कि मुस्लिम समुदाय और जालीदार टोपी वालों की देशभक्ति के ऊपर शक क्यों न किए जाएं। ये तमाम इल्ज़ामात असदुद्दीन ओवैसी की इस वीडियो के सामने आने के बाद लगाए जा रहे हैं और उनकी संसद सदस्यता तक रद्द करने का नफरतबाजों के द्वारा सोशल मीडिया पर अभियान चलाया जा रहा है। पहले तो ओवैसी साहब का ये शपथ ग्रहण समारोह सुन लीजिए, जिसके बाद सारी अंधभक्त मंडली में चुल मच गई है, सुलग उठे हैं।
मैं भारत के इक़्तिदार आला और सालमियत को बरकरार रखूँगा और जिस ओहदे को मैं संभालने वाला हूँ इसके फ़राइज़ और वफ़ादारी से अंजाम दूंगा। जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना, जय फ़लस्तीन, तकबीर, अल्लाहु अकबर।
सुन लिया आपने वीडियो। अब मांग ये की जा रही है कि देखिए जय फिलिस्तीन का नारा लगा दिया, लेकिन जय हिंद का नारा नहीं लगाया, भारत माता की जय का नारा नहीं लगाया, वंदे मातरम नहीं बोला। इनको भारत माता की जय के नारे इसलिए लगवाने हैं ताकि मुसलमानों के व्यवहारिक स्वभाव में भी हिंदू संस्कृति का आइडिया आए, इसलिए इनके अंदर चुल मची होती है। लेकिन जो ये मांग कर रहे हैं, जिस मुद्दे के ऊपर ये क्वेश्चन मार्क लगा रहे हैं कि जय फिलिस्तीन तो बोल दिया तो वो गद्दार हो गए, इन्होंने भारत माता की जय क्यों नहीं बोला, जय हिंद क्यों नहीं बोला, इनके एक एक सवाल का जवाब दूंगा कि क्यों नहीं बोला और क्या प्रथा चलन आ रही है और किस किस ने इनसे पहले शपथ ली है। भाजपा के बड़े वाला नेता, उन्होंने भी तो जय हिंद और भारत माता की जय नहीं बोला। सबसे पहले तो नफरतबाज किस तरीके से छटपटा रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, जल गए हैं, स्वीकृति नहीं हो रही है किस तरीके से विपक्ष मजबूत होकर संसद के अंदर मोदी जी के तानाशाही के ऊपर अब संकोचन लगाने वाला है, उसको रोकने वाला है। वहीं पर आप देख लीजिए आपके स्क्रीन पर अजीत भारती ने लिखा, जब आपका सांसद एक आतंकी राष्ट्र के जयकारे संसद से लगाता है, इनके लिए राष्ट्र, समाज, नैतिकता, न्याय सब एक तरफ और जालीदार टोपी एक तरफ, ऐसे पतित लोग संसद में है, यह भारत का दुर्भाग्य है। मतलब वहीं इनके लिए इनकी कौम सर्वप्रथम है और बाकी जाए भाड़ में। ये परिदृश्य है जो समाज में हमेशा ये फैलाते रहते हैं। अब इस प्रकरण में भी सबसे आगे रखा, लेकिन फिलिस्तीन एक आतंकी राष्ट्र है, इसको संज्ञा किसने दे दी? इनके आका जिनके इशारे के ऊपर सारे दिन उनकी मंडली के अनुसार उनकी दरी बिछाने का ये काम करते हैं, नफरत मुसलमानों के खिलाफ फैलाते रहते हैं, वहीं आका तो विदेश में जाकर मुसलमानों को गले लगाता है। और वहीं मोदी सरकार संसद भवन के अंदर कहती है कि हम स्वतंत्र फिलिस्तीन के पक्ष में हैं, इजराइल के आक्रामक रवैये के विरोध में है, और जो आर्थिक सहायता पहले दी जाती थी उससे भी यूपीए सरकार से भी अब मोदी सरकार ने बढ़ा दी है। मैं नहीं कह रहा, खुद मोदी जी के विदेश मंत्री शंकर साहब ने संसद भवन के अंदर कहा है, सुन लीजिए।
On the Gaza issue and the Palestine issue, because some other members also raised it. Uh, we are very clear on Palestine. We support, sir, a two-state solution. We want a two-state solution with the two states living peacefully side by side. Some of the members suggested somewhere that our support or empathy for the Palestinians was had changed. In fact, our financial support for the Palestinian Refugee Welfare Agency has gone up uh, uh, in the tenure of this government. Uh, I hope that honorable members would uh, appreciate that.
तो अब मुझे बताइए, जिस तरीके से नफरतबाज कह रहे हैं कि फिलिस्तीन एक आतंकी राष्ट्र है और आतंकी राष्ट्र का नाम लिया जा रहा है संसद भवन के अंदर, और उसके चलते देशभक्ति के ऊपर असदुद्दीन ओवैसी की सवाल खड़े किए जा रहे हैं, तो देशभक्ति किसकी कुछ नहीं करनी चाहिए? जब अटल बिहारी वाजपेयी कह चुके हैं कि आक्रामक रवैया और जिस तरीके से जुल्म इजराइल फिलिस्तीन के ऊपर कर रहा है, हम उसको स्वीकार नहीं करते हैं, हम फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं, और यही मोदी सरकार आर्थिक सहायता भी बढ़ाती हुई जा रही है और ऑफिशियल, ऑफिशियल तौर के ऊपर फिलिस्तीन के साथ खड़ी है, तो ये क्यों छटपटा रहे हैं? मोदी जी मुसलमानों को गले लगा रहे हैं, सरकार उनके फिलिस्तीन के साथ खड़ी है, इनकी फितरत ही यही है। इनको काम ये दिया गया है कि हमेशा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन तीन सौ पैंसठ दिन आपको मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलानी है। तो ऐसे मोर्चे आते हैं जिसमें मोदी सरकार मुसलमानों के राष्ट्र के साथ खड़ी होना पड़ता है, तो ये कैसे करें? अब मार्केट ख़राब हो जाएगी ना। अब देश के मुसलमानों से नफरत और बाहर के मुसलमानों से प्यार, ये सरकार तो ऑफिशियली कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसे दुकान बदलेंगे तो इनके साथ वाले इनको गंजा नहीं कर देंगे। राजा है वो कागज़ के टुकड़े फेंक रहा है तो इनसे कुछ भी करवा लेगा। इनके अंदर जो नफरत भरी हुई, हमेशा मुसलमानों की तरफ नफरत ही रखनी है। स्टैंड चेंज किया तो दुकानदारी बंद हो जाएगी, इसलिए अपनी दुकानदारी बखूबी चला रहे हैं। आगे देखिए, दीपक शर्मा ने लिखा, बोलो नमक हराम क्यों ना बोलूं, शपथ के बाद भारत की जय बोलने की जगह आतंकियों के गढ़ फिलिस्तीन की जय बोला ओवैसी। सोचिए कितने बड़े देशद्रोही हैं ये दरिंदे लोग। शपथ के बाद भारत माता की जय नहीं बोली तो ये दरिंदे हैं, ये देशद्रोही हैं। अब मैं बताता हूँ, अगर इसी डेफिनेशन को भाजपा के लीडर जिन्होंने कल शपथ ली है, बड़े वाले नेता, अगर शपथ ग्रहण के बाद उन्होंने भारत माता की जय नहीं बोली तो क्या वो दरिंदे नहीं हुए, इनकी भाषा में वो देशद्रोही नहीं हुए। दिखाना चाहता हूँ, अब ओवैसी साहब के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि उन्होंने भारत माता की जय नहीं बोली है, तो मोदी साहब का कल शपथ ली थी ना, उसके बाद उन्होंने क्या कुछ भी नहीं बोला, कुछ भी शपथ लेते ही चलते हुए सुन लीजिए।
जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
इसके बाद राजनाथ सिंह जी ने शपथ ली, वो तो रक्षा मंत्री हैं, उनसे तो एटलीस्ट एक्सपेक्ट किया जा सकता है ना कि शपथ लेने के बाद वो भारत माता की जय के नारे लगाएंगे, क्योंकि हमारे सेना तो हर वक्त हमारी देशभक्ति और अपने भारत माता के प्रति प्यार को संजोए रखती है, तो उनसे तो एटलीस्ट एक्सपेक्टेशन की जा सकती ना थी ना कि वो भारत माता की जय बोले, उन्होंने नहीं बोला। हाँ सुन लीजिए।
उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
और जो हमेशा राष्ट्रवाद और हिंदुत्व का पाठ गढ़ते रहते हैं और गोदी मीडिया को टोली में बैठाकर उनको हड़काते रहते, कोई सवाल पूछते हैं तो एक फेक प्रोपेगेंडा देश के ऊपर थोपना चाहते हैं। गृह मंत्री अमित शाह जी ने भी भारत माता की जय नहीं बोला, शपथ लिया और निकल लिए। क्या इतने स्वार्थी हो गए क्या? अब सांसद बन गए तो भारत माता की जय के नारे नहीं लगाएंगे गृह मंत्री अमित शाह जी? सुन लीजिए।
जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूं उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा।
अरे ये क्या, अब ये दीपक शर्मा कहेगा कि भारत माता की जय ही नहीं लगाए, जय के नारे नहीं लगाए मोदी जी ने, जय हिंद ही नहीं बोला मोदी जी ने, न राजनाथ सिंह ने बोला, न अमित शाह ने। तो इसकी हिम्मत है उनको दरिंदे और देशद्रोही कहने की औकात भी नहीं है, ये सोच भी नहीं सकते। क्यों? एक प्रोपेगेंडा के तहत कागज़ के टुकड़ों पर पलने वाले लोगों की इतनी औकात नहीं होती कि वो जेब में पैसे भी ठूसेंगे और सवाल भी करेंगे। सुधीर चौधरी के साथ स्मृति ईरानी ने क्या किया था ना, पूछने लगा था कि टमाटर का भाव क्या है, तो स्मृति ईरानी ने औकात दिखाई थी ना कि मैं भी तुझसे पूछ सकती हूँ कि तुम तिहाड़ में थे तब तुम्हारा क्या हुआ। इसलिए इनको पता है क्रॉस क्वेश्चन करोगे, जिन आकाओं के लिए दरी बिछाते हो उन्हीं के निर्देशन पे नफरत फैलाते हो, तो उनसे सवाल थोड़े ना कर सकते हो। वो बेशक से लगा ले मुसलमानों को छाती के लगा ले। अब योगा कर रहे थे 21 तारीख को जे के में, मुस्लिम महिलाओं के साथ सेल्फी ले रहे थे, उसमें कोई दिक्कत नहीं हुई इनको, उसको अलाउड है, लेकिन इनको जो काम दिया गया है ना वो हमेशा मुसलमानों के प्रति नफरत वाला ही है। मुस्लिम सांसद अगर संसद में जा रहा है तो भी उसकी देशभक्ति के ऊपर सवाल खड़े करना है। आगे चलिए, चंदन शर्मा ने लिखा, ना भारत माता की जय, ना जय हिंद, सीधे जय फिलिस्तीन, अल्लाह अकबर। यदि अब ओवैसी को कोई गद्दार बोल दे तो इनकी नाजायज़ औलादे छाती पीट पीट कर रोने लगेगी।
ना भारत माता की जय और ना जय हिंद। शायद इन्होंने कल मोदी जी का और गृह मंत्री अमित शाह जी का और राजनाथ सिंह जी का शपथ ग्रहण सुना नहीं, और सुना होगा तो ये सोचते हैं कि जनता की शॉर्ट मेमोरी है, उनको बेवकूफ़ तुम ही बना सकते हो, क्योंकि आजकल हिंदुओं का ठेकेदारी नहीं बनाया गया ना सोशल मीडिया के ऊपर। शर्म आती है ऐसे लोगों को जो अपने अनुसार एजेंडा चलाकर एक मुस्लिम सांसद जिनको उसके लोकसभा क्षेत्र की जनता ने चुनकर भेजा है, उसको बोल रहे हैं कि इसको गद्दार क्यों ना बोलूँ, क्योंकि इसने भारत माता की जय के नारे नहीं लगाए और इनकी नाजायज़ औलादें छाती पीट पीट कर रोने लगेंगी जब गद्दार कहा जाएगा। अगर इतना ही मन है और यही फॉर्मूला इनका सारे नेताओं के ऊपर लगाऊं कि भारत माता की जय के नारे जिसने नहीं लगाए शपथ ग्रहण के बाद तो वो गद्दार हैं, तो मोदी जी भी तो इसी श्रेणी में है, गृह मंत्री अमित शाह और राजनाथ सिंह भी तो इसी श्रेणी में है, कंगना रनौत भी तो इसी श्रेणी में है <laughs> और राहुल गांधी वो देशभक्त है इनकी डेफिनेशन के हिसाब से। क्यों? क्योंकि उन्हें शपथ ग्रहण करने के बाद जय संविधान और जय हिंद का नारा लगाया, राहुल गांधी का शपथ ग्रहण।
That I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter. Jai Hind, Jai Samvidhan.
सुन लिया आपने? और भी बहुत सारी बातें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। अगर ये अंधभक्त उनको सुनना चाहें, जय संविधान और भारत माता की जय, जय हिंद के नारे भी लगाए गए हैं। ऐसे सांसद भी हैं जिनकी चलते तुम्हारा ये नफरतबाजी का पूरा प्रोपेगेंडा बेनकाब हो जाएगा। सुनाना चाहता हूं एक सांसद महोदय का शपथ ग्रहण के बाद उन्होंने जोर से नारा लगाया कि माइनॉरिटीज़ के ऊपर, अल्पसंख्यकों के ऊपर जो अत्याचार हो रहे हैं उनको बंद करो। आईएएस की नौकरी छोड़कर अब सांसद बन के आए हैं विपक्षी पार्टी से। सुन लीजिए,
வாழ்க இவ்வையகம், வாழ்க தமிழ், Jai Jagat. Stop the shameful atrocities against minorities, Dalits and Adivasis. Jai Bhim, Jai Samvidhan.
सुन लिया आपने? ये कांग्रेस एमपी शशिकांत सेंथिल इनका नाम है। धारा 370 को अब्रोगेशन किया गया उस समय पर उन्होंने आईएएस के पद से इस्तीफा दे दिया था और चुनाव लड़ने का ऐलान किया था और जीत कर लोकसभा में पहुंचे हैं। क्या हाल होगा अंधभक्तों का, नफरतबाजों का? ये क्या सोचते हैं कि देश की जनता के सामने जो तुम बताओगे वही जनता स्वीकार कर लेगी? तुम्हारे प्रोपेगेंडा के अनुसार ही बीजेपी IT cell से जो आदेश आता है उसी के अनुसार तुम भी चर्चा करोगे, गोदी मीडिया भी वही बोलेगा। टेलीविजन स्क्रीन पर असदुद्दीन ओवैसी को दिखाकर उसी से देशभक्ति का सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। फिलिस्तीन का नारा लगा दिया, भारत माता की जय नहीं बोली, तो बताइए मोदी जी ने क्यों नहीं बोली भारत माता की जय? जय हिंद क्यों नहीं बोला? राजनाथ सिंह जी ने क्यों नहीं बोला? कंगना रनौत ने क्यों नहीं बोला? अमित शाह जी ने क्यों नहीं बोला? इनकी डेफिनेशन के हिसाब से तो राहुल गांधी देशभक्त हुए और ये गद्दार बोल रहे हैं भारत माता की जय न बोलने वाले शपथ के बाद तो उसमें मोदी और भाजपा के सारे लीडर्स तो पड़े हुए हैं। <laughs> दरअसल क्या होता है, ऐसा कोई रूल नहीं है कि शपथ ग्रहण के बाद आपको क्या बोलना है। अपनी मर्जी से लोग बोलते हुए जा रहे हैं और जिस फलों में डिस्कशन चल रहा होता है उसी फलों में लोग बोलने लगते हैं। असदुद्दीन ओवैसी साहब जब शपथ ग्रहण के लिए जा रहे थे, अपनी कुर्सी से उठे तो हमेशा की तरह अंधभक्त और नफरतबाज जो वहाँ पर भी बैठे हुए हैं वो जय श्री राम, भारत माता की जय, इन जैसे नारों को लगाकर उनको हमेशा चिढ़ाते हैं और अब की बार भी उन्होंने वहीं किया। उसके बाद असदुद्दीन ओवैसी साहब ने शपथ ली और इन तरह के जय भीम, जय मीम, जय तेलंगाना और जय फिलिस्तीन बोला, भड़क गए उधर वाले। अब फितरत तो यही है ना कि मुसलमानों से देशभक्ति का सर्टिफिकेट मांगना और इसके अराउंड नफरत की राजनीति करके वोट हासिल करना है। तो कुछ ऐसे सांसद भी हैं भाजपा को जो स्वयं इन नफरतबाजों के प्रोपेगेंडा में बेनकाब हो रहे हैं। अब कह रहे हैं ना ओवैसी साहब को कि इनकी संसद सदस्यता रद्द करके इनको फिलिस्तीन भेज देना चाहिए, क्योंकि इन्हें जय फिलिस्तीन का नारा लगा है जो असंवैधानिक है। असंवैधानिक नारे भाजपाइयों ने भी बड़ी संख्या में लगाए। क्या उनको भी हमास के पास भेजोगे? नाम बताना चाहूँगा, भाजपा के सांसद हैं उत्तर प्रदेश के बरेली से छत्रपाल सिंह गंगवार, हिंदू राष्ट्र की जय का नारा लगाया। हाँ सुन लीजिए,
उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा। जय हिंदू राष्ट्र, जय भारत।
मतलब भाजपाइयों की मंशा अगर 400 पार सीटें आ जाती तो इस देश को हिंदू राष्ट्र बनाने का था। इस देश की जनता ने इस देश के विपक्ष को मजबूत करके संसद में भेजा। राम राज्य से इनको थप्पड़ जड़ा है, हरियाणा साफ किया है, पंजाब से साफ किया है, राजस्थान में झटका लगा है, महाराष्ट्र में तेईस से नौ के ऊपर आए हैं। मतलब सही किया है। ये तो संविधान बदलने ही वाले थे, इसका मतलब तो इनके संसद संसद चल रहा है, उसमें शपथ लेने के बाद इनके सांसद कह रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र की जय। मतलब संविधान अभी अभी पहले उसकी कसम खाई है, एक मिनट में ही उसको भूल गए। इनकी मंशा इनके अंदर क्या है, 400 पार सीट इसलिए लाना है, बड़ा बहुमत चाहिए, बड़े बड़े बिल लोकसभा राज्यसभा में पास करवाने हैं, संविधान बदलना है। और ये कहते कहते मोदी जी का गला सूख गया कि हम संविधान को नहीं बदलेंगे, और प्रधानमंत्री बनते समय माथे से संविधान की किताब को चूम रहे हैं, बता रहे हैं, इनका सर्वे कह रहा है कि 400 पार की सीटें लेकर हम संविधान बदल देंगे, इसलिए विपक्ष ने इसका दुष्प्रचार किया, इसलिए हमारी सीटें कम होगी। ये देखो ना, संसद सत्र के दूसरे ही दिन इनके सांसद ने बता बता दिया कि ये हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, इनके मन में हिंदू राष्ट्र है। तो फिर हिंदू राष्ट्र तो तभी बनेगा जब इस देश के संविधान को ख़त्म किया जाए। क्यों? क्योंकि हमारे संविधान में तो सभी धर्मों को इजाज़त दे गई दी गई है, धर्म के आधार पर हमारा राष्ट्र है ही नहीं, सबको अधिकार दिए गए हैं। जब हिंदू राष्ट्र बन जाएगा तो मुसलमानों को क्या, दलितों का क्या, आदिवासियों का मनुवाद और ब्राह्मणवाद इस देश में लागू हो जाएगा।
पिछले कई साल पहले तानाशाही वाले राज में हम चले जाएँगे और मोदी जी के आगे प्रजा हाथ जोड़कर खड़ी रहेगी। ये दिखाता है इस नफरतबाज और आज के प्रकरण से निकल कर आ गया कि इनके अंदर वही बात शुमार है, इनको बेशक से बहुमत से दूर निकाल दिया हो और झटका इनको ज़रूरी है, नहीं तो जैसे ही मौका मिला इनको आगे आने वाले समय में ये हिंदू राष्ट्र बनाकर ही मानेंगे, जिसमें सिखों और मुसलमानों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों, माइनॉरिटीज़ और हमारे दबे कुचलों एस सी एस टी समुदाय ओबीसी का क्या होगा, तो आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए। प्रूफ के साथ वीडियो मैंने आपको दिखा दी है, लेकिन अंधभक्त इनको शेयर नहीं करेंगे। और मुझे बताइए, पवित्र मंच होता है, पवित्र मंच पर तो ऐसी बातें ही बोलनी चाहिए जो प्रभावी हों, जो आवाज़ उठाए और देश में और विदेश में कहीं बातें जाएं तो उसका प्रभाव पड़े। इन्होंने फिलिस्तीन, जय फिलिस्तीन का नारा लगाया तो वो भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार और भारत सरकार के एजेंडा के अनुकूल ही तो है। वो फिलिस्तीन का समर्थन करते हैं, लेकिन जो भाजपा का सांसद स्टेज पर आके मोदी जी के जयकारे के नारे लगाने लगे, संघ के सरसंघ चालकों का जय के नारे लगाने लगे, तो क्या ये असंवैधानिक नहीं है? क्या ये मनुवादी इस देश के संविधान को बदलकर आरएसएस के एजेंडे के ऊपर इस देश को चलाना नहीं चाहेंगे? क्या ये आरक्षण को खत्म नहीं करेंगे? संविधान और लोकतंत्र को कुचलेंगे नहीं? आप सुन लीजिए, भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा सांसद अतुल गर्ग है उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद से, उन्होंने मोदी जी के जयकारे के नारे लगाए हैं। हेडगेवार हेडगेवार साहब जो थे आरएसएस के सरसंघ चालक, उनके जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जिंदाबाद के नारे लगाए हैं, अटल बिहारी वाजपेयी जिंदाबाद के नारे लगाए हैं। और स्वाभाविक तौर पर नफरतबाजो तुम्हें कहना चाहता हूँ, भारत माता की जय और जय हिंद इन्होंने बोला ही नहीं। मतलब मोदी जी ही हैं भारत और भारत ही मोदी जी और भाजपा ही सब कुछ है और संघ वाले ही इस देश के लिए, मोदी जी के लिए और इस सरकार के लिए सब कुछ है। सुन लीजिए,
उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूंगा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जिंदाबाद, दीनदयाल उपाध्याय जिंदाबाद, अटल बिहारी वाजपेयी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, डॉक्टर हेडगेवार जिंदाबाद।
हो रहे हैं ना, अपनी पतलून खुद ही खोल रहे हैं और स्वयं अपनी विचारधारा और एजेंडे और षड्यंत्र को बेनकाब कर रहे हैं। हिंदू राष्ट्र की जय के नारे लगाने वाले ये लोग, इनके शीर्ष लीडर स्वयं शपथ ग्रहण समारोह के बाद नहीं बोल रहे हैं भारत माता की जय और जय हिंद के नारे, और राहुल गांधी हाथ में संविधान की किताब लेकर कह रहा है कि जय हिंद और जय संविधान। ये सब दिखाता है कि नफरतबाजियों का प्रोपेगेंडा एक षड्यंत्र का हिस्सा है जो ऊपर से आता है, उसको गल्पना है और वहीं थोपना है। इसमें गोदी मीडिया और सोशल मीडिया पर इनके IT cell और तमाम इनके बिके हुए लोग जो बैठे हैं वो इसी काम में लग जाते हैं।
लेकिन हमारा देश जिंदाबाद था, देश जिंदाबाद है और रहेगा भी। हम, हमारी संस्कृति, हमारा धर्म कुछ हो सकता है, किसी दूसरे व्यक्ति का अलग हो सकता है, लेकिन है तो भारतीय ही वो। कोई भारत माता को जय माता के स्वरूप में कर सकता है, कोई मैटेरियल इमेटेरियल स्वरूप में कर सकता है, कोई अपने धर्म के अनुसार उसको अलग स्वरूप में उनकी जयकारा लगा सकता है। शब्द अलग हो सकते हैं, स्वरूप अलग हो सकता है, लेकिन देश जिंदाबाद है, ये तो नारे हर कोई लगाता है। अपने धर्म के हिसाब से उसी स्ट्रक्चर में मुस्लिम समुदाय और सिख समुदाय और अल्पसंख्यक और दलित भी वैसे ही नारे लगाएं, ये ज़रूरी थोड़ी है। नफरतबाज हो, ये धर्म और नफरत का प्रोपेगेंडा ही राम राज्य ने तुम्हारा बेनकाब किया है। आगे आगे देखो होता है क्या। राष्ट्रवाद और हिंदुत्व कितना फर्जी है और कितना असली है, कौन नागपुरी हिंदू है और कौन असल हिंदू है, ये बताने के लिए तो हम डेली यहाँ पर लगे हुए हैं ना। और तुम्हारा प्रोपेगेंडा ज़्यादा दिन नहीं चलने वाला बच्चू। अभी है हम जैसे लोग जो सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों तक सच्चाई पहुँचाने के लिए खड़े हुए हैं। देखते जाओ आगे आगे होता क्या है। नमस्कार।